Good morning friends, welcome to E education channel. दोस्तों, आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं इसमें पैन इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मल्टी प्रोफाइल वैकेंसी है, आप देख सकते हैं Assistant Manager, Station Controller, Train Operator, maintenance. Maintenance में जो है आपका Maintainer जो है civil engineer, electrical engineers and आपका ऑपरेटर्स, बहुत सारे इसमें जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसा कि आप मैं आपको मैंने बताया BTech, ITI holder, diploma holder, ये तीनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों इसमें कि आपका जो है एक से ज़्यादा प्रोफाइल पे अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। Assistant Manager के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, Station Controller के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं एंड जो Maintainer के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मल्टी प्रोफाइल में आप एट ए टाइम अप्लाई कर सकते हैं इसमें, और जिसमें आपका अच्छा स्कोर आता है तो you will be like selected for that profile, right. अभी जो दोस्तों इसमें हम डिस्कस करेंगे एग्जामिनेशन पैटर्न डिस्कस करेंगे, क्योंकि रिटन एग्जामिनेशन भी होने वाला है, बट सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट होगा। Assistant Manager के लिए डिफरेंट होगा, कंट्रोलर के लिए अलग होगा, स्टेशन जैसे ऑपरेटर के लिए अलग होगा, राइट। तो इस तरह के होंगे। तो इसमें जो है examination pattern and syllabus discuss करने वाले हैं एंड एप्लीकेशन फ़ी डेफिनेटली हम डिस्कस करेंगे। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होगा जो एग्जामिनेशन पैटर्न होगा, इसमें निगेटिव मार्किंग थोड़ा सा डिफरेंट है दोस्तों, तो वो हम देखेंगे। उसके बाद बॉन्ड है and lots of others things हैं, प्रोबेशन पीरियड है, then फिर आपको ऑन रोल पे लिया जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, पूरा वीडियो दोस्तों देखिएगा, आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। अदरवाइज जब आप फॉर्म फिल करने जाओगे तो वहाँ प्रॉब्लम हो जाएगी, राइट दोस्तों। और वीडियो के लास्ट में तीन नोटिफिकेशन होगा, राइट, इस स्क्रीन पे दिखेगा तीन नोटिफिकेशन, जिसमें कि ग्रेजुएट होल्डर जो नॉन टेक्निकल होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए एक मैं नोटिफिकेशन डालूँगा। और जो टेक्निकल है बीटेक आईटीआई होल्डर वाले, आईटीआई के अभी बहुत सारी वैकेंसी निकली है दोस्तों, वीडियो क्लास में मैं डाल दूँगा आईटीआई होल्डर के लिए, राइट, उसमें भी अप्लाई कीजिएगा। अगर इसमें नहीं होता है तो डेफिनेटली उसमें हो जाएगा, राइट। और जो है आपको एक और नोटिफिकेशन मिलेगा जो कि अकाउंट से रिलेटेड होगा। तो all like candidate, all branch candidate can apply, right, इसमें। और जो है अब अगर आप वीडियो को सब्सक्राइब, अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, राइट। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में आप कैसे आप जो है इसमें अप्लाई करोगे and lots of other things, right. अभी इसमें देख लेते हैं, यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ चीज़ों को, राइट। तो इसमें देखिए उत्तर प्रदेश रेल कॉरपोरेशन, आप देख सकते हैं Uttar Pradesh metro rail corporation limited जो है लास्ट डेट फॉर्म फिल करने का दो अप्रैल है दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, राइट। और इसमें जो है आपका स्टार्टिंग डेट जो है तीन मार्च से हो चुका है, ग्यारह मार्च से स्टार्ट हो चुका है। ग्यारह मार्च से आप फॉर्म फिल कर पाएंगे दोस्तों, राइट। अब यहाँ पे देखिए पहला जो है ई वन पोस्ट कोड, ये ध्यान दीजिएगा, ई वन जो है assistant manager and operations fifty thousand से वन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक ये सैलरी स्ट्रक्चर है, राइट। स्टार्टिंग जो है वन फिफ्टी थाउजेंड से स्टार्ट होगा और एक लाख साठ हज़ार तक जाएगा सैलरी स्ट्रक्चर आपका। नंबर ऑफ वैकेंसी छः है, जिसमें जनरल के लिए चार, ओबीसी के लिए वन, एससी के लिए वन और वीमेन के लिए वन। और वीमेन कैंडिडेट के लिए कोई भी रिजर्वेशन यहाँ पे नहीं किया गया, किसी भी कैंडिडेट का लाइक कास्ट का हो वो अप्लाई कर सकते हैं इसमें। अब जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इसमें जो education का दिया है, B BTech in electrical, electronics, electronics and communications with sixty percent marks and जो S C S T candidate के लिए जो है सिर्फ एस सी कैंडिडेट के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स रखा गया है। एंड जो एज है इक्कीस से अट्ठाईस है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और जो स्टार्टिंग में जो मेडिकल स्टैंडर्ड जो है एग्जीक्यूटिव लेवल का होगा, क्योंकि इसमें मेडिकल फेज से भी गुजरना पड़ेगा, तो इसमें आपका जो है नॉर्मल मेडिकल इतना हाई लेवल का नहीं होगा, राइट। नॉर्मल मेडिकल होगा, eye sight and all other things देखी जाएंगी, राइट। तो इसमें जो है S C S T candidate को फाइव ईयर एक्स्ट्रा मिलेगा एज में, और जो ओबीसी को फाइव ईयर। ये सभी प्रोफाइल के लिए, जितने भी प्रोफाइल हैं सब प्रोफाइल के लिए जो है age relaxation S C S T के लिए फाइव एंड ओबीसी के लिए थ्री ईयर एक्स्ट्रा मिलेगा, राइट। तो ये हो गया Assistant Manager एंड ऑपरेशंस में, राइट। अब दूसरा जो प्रोफाइल है, इस सब के एग्जामिनेशन एंड डिफरेंट डिफरेंट होने वाले हैं, तो वो हम डिस्कस करेंगे इन सिलेबस के साथ। अब देखिए एन ई जीरो वन जो है station controller cum train operator, तो मोस्टली जो है ट्रेन को ऑपरेट करना आपका काम होगा, कभी-कभी स्टेशन कंट्रोल भी करना पड़ेगा। थर्टी थ्री थाउजेंड सैलरी से लेके sixty seven thousand three hundred जो है आपकी सैलरी होगी। और ये जो सैलरी है thirty three thousand at the time of training period and probation period के आसपास होगा। अब कितने ईयर का प्रोबेशन पीरियड है वो भी हम जानेंगे दोस्तों। इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी हंड्रेड एंड eighty six है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसी में है जो है स्टेशन कंट्रोलर में, राइट, जिसमें जनरल के लिए सेवेंटी सिक्स, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए अठारह, ओबीसी के लिए पचास, एससी के लिए थर्टी नाइन, एसटी के लिए थ्री, वीमेन के लिए थर्टी सेवन, राइट। और जो एक्स सर्विसमैन के लिए नाइन, जो एक्सपीरियंस पर्सन है, फ्रीडम फाइटर्स के लिए थ्री, फ्रीडम फाइटर्स के जो डिपेंडेंट है लाइक ग्रैंड सन है, ग्रैंड डॉटर है, उनके लिए, राइट। अब देखिए इसमें थ्री ईयर, इसमें डिप्लोमा मांगा है, बट जो है BTech holder can also apply for the station controller cum train operator के लिए। इसमें electronics, electrical, electronics and telecommunication से विद सिक्सटी परसेंट मार्क एंड जो है fifty percent mark for SC candidate. Age same रखा गया है।
इसमें जो है I one category का जो है मेडिकल होने वाला है। एंड then फिर जो कि नेक्स्ट जो है आपका देख सकते हैं Maintainer जो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेके आपका thirty nine thousand nine hundred rupee तक सैलरी है, बावन वैकेंसी है। I T I चाहिए Electrician ट्रेड के लिए with minimum sixty percent marks, right. और इसमें जो फिर एस एन टी जो है आपका इसमें इसमें जो है आपका नाइनटीन थाउजेंड से लेके नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके thirty nine thousand nine hundred तक सैलरी है, चौबीस वैकेंसी है। इसमें भी I T I चाहिए in mechanic and trade with sixty percent marks, इक्कीस से अट्ठाईस जो है इसमें वैकेंसी है। और मेंटेनेंस सिविल में जो है आपका इसमें नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से thirty nine thousand nine Maintainer के लिए सेम सैलरी स्ट्रक्चर है, चौबीस वैकेंसी है, आईटीआई मांगा है with sixty percent marks and fifty percent marks for the SC candidate. इक्कीस से अट्ठाईस सबके लिए एज है एंड एज रिलैक्सेशन सबके लिए सेम है, राइट। अब देखेंगे दोस्तों नेक्स्ट स्टेज में selection process. As I told you selection process जो है, जैसे कि यहाँ पे Assistant Manager के लिए जो है written examination and documentation and medical test होगा, दैट्स it, right. उसके बाद जो आपका station controller cum train operator है उनके लिए written examination and psychological aptitude test होगा एंड फिर जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड मेडिकल होगा, राइट। एंड थर्ड जो है Maintainer के लिए, जिसमें कि आपका इसमें रिटन टेस्ट होगा एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड जो है मेडिकल होगा। तो ये तीनों के लिए जो है एग्जामिनेशन पैटर्न हो गया, रिक्रूटमेंट प्रोसेस मैंने बता दिया। अब जो है पैटर्न, जो सिलेक्शन प्रोसेस में जो एग्जामिनेशन होगा उसका क्या पैटर्न हो गया, एग्जामिनेशन पैटर्न दोस्तों वो हम डिस्कस करेंगे। इसमें सीबीटी टाइप क्वेश्चन होगा एंड निगेटिव मार्किंग क्या है दोस्तों वो देखेंगे, क्योंकि इसमें 25% निगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है, राइट। इसमें जो है मेडिकल होने के बाद ये सारा रिटन एग्जामिनेशन का यहाँ पे क्लियरली किया गया है। रिटन एग्जामिनेशन का सेंटर जो है पूरे जो है आपका यूपी एरिया में ही होगा, अपार्ट फ्रॉम यूपी आपका जो है नहीं होगा। तो इसके लिए यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं लखनऊ, कानपुर, आगरा, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर, मेरठ, उसके बाद झांसी, बरेली, गौतम बुद्ध नगर, नोएडा, नोएडा सेक्टर में जो दिल्ली वाले कैंडिडेट हैं डेफिनेटली अप्लाई करें। ग्रेटर नोएडा, अलीगढ़, मुरादाबाद, मुजफ्फरा मुजफ्फरनगर, राइट। तो इन सब जगहों में से किसी एक जगह पे आपका जो है रिटन एग्जामिनेशन हो जाएगा। एंड अब जो देखिए इसमें सिलेक्शन प्रोसेस जो एग्जामिनेशन पैटर्न है हंड्रेड एंड पोस्ट फोर्टी क्वेश्चन होगा, जिसमें कि आपका Assistant Manager या ऑपरे ऑपरेशंस में, और दूसरा जो है आपका जो Station Controller है उनके लिए है हंड्रेड एंड फोर्टी नंबर का जो है क्वेश्चन होगा। Each question will carry one marks.
एंड दूसरा जो है आपका Maintainer के लिए, जो तीन Maintainer के लिए है, राइट, उसके लिए जो है आपका यहाँ पे जो वैकेंसी होगा, जो आपका एग्जामिनेशन पैटर्न होगा, इसमें जो है हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएँगे, जिसमें कि आपका फोर्टी परसेंट क्वेश्चन जो होगा नॉन टेक्निकल होगा, like GK GS, like reasoning, aptitude, और जो है सिक्सटी क्वेश्चन जो सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन जो है आपका टेक्निकल होगा। और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है, सेम फॉर द लाइक जो रेशियो होगा वो सेम रेशियो होगा इनके लिए जो है assistant manager and operator station controller के लिए। दो घंटे का पेपर होगा, negative marking one by third है दोस्तों इसमें, तो बहुत आपको केयरफुल होना पड़ेगा during the attempting the paper, right. अब देखिए इसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, एग्जामिनेशन सेंटर ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं मैं, राइट। अब नेक्स्ट देखिए आपका जो है application fee, you have to, ये है आपका ट्रेनिंग खर्चा, जो ट्रेनिंग होगा उसके दौरान का ये आपको जो है पेमेंट है, बट आपको अभी लग, देना नहीं है ये सब पेमेंट, राइट। आप जब सिलेक्ट हो जाओगे तो आपको बॉन्ड जो है भरना पड़ेगा three lakh rupees for the assistant manager, right. जो है आपका यहाँ पे देख सकते हैं Assistant Manager के लिए तीन लाख रुपए का बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। और सिक्योरिटी बॉन्ड है ये, आपको पे नहीं करना है, आपको एक बैंक गारंटी टाइप का जाके बैंक में डॉक्यूमेंट बनाना है कुछ आपको रख के, एंड then फिर जाके लाइक लोन की तरह एक बीजी बनता है bank guarantee for three year, तो आपको वो बना के जो है देना पड़ेगा थ्री ईयर के लिए। थ्री, थ्री ईयर तक आप जॉब नहीं छोड़ सकते, राइट। अब देखिए यहाँ पे जो Station Controller है या जो है Train Operator है, उनके लिए डेढ़ लाख प्लस जीएसटी का बीजी रखा गया है, बॉन्ड साइन आपको करना पड़ेगा। सेवेंटी फाइव थाउजेंड में जो है Maintainer के लिए है, आईटीआई होल्डर के लिए है। तीन साल के लिए ये बॉन्ड होगा और आपका तीन साल में दो साल तो आपका प्रोबेशन पीरियड और ट्रेनिंग निकल जाएगा दोस्तों, और एक साल आपको जॉब का निकल जाएगा। एंड आजकल कौन जॉब नहीं चाहता है, कौन जॉब छोड़ेगा, वो भी मेट्रो में। अगर आप उत्तर प्रदेश मेट्रो छोड़ते हो तो वर्ल्ड का जो टेंथ नंबर पे जो है दिल्ली का मेट्रो, वहाँ आपको जॉब करने का चांस मिलेगा। आजकल देख रहे हैं हर एक जगह इंडिया के जो भी स्मार्ट सिटी है वहाँ पे मेट्रो आ रही है ऑलरेडी। आपका यहाँ पे यूपी में जो है आपका जो लखनऊ में ऑलरेडी मेट्रो है, एंड then फिर आपका यहाँ आगरा में भी बनेगा, एंड then फिर जाके इंदौर में मेट्रो है, नागपुर में मेट्रो है, मुंबई में मेट्रो है, दिल्ली में मेट्रो है, पटना में प्रोसेस हो रहा है। तो बहुत सारी जगह भी मेट्रो सिटी बहुत बनने वाली है जहाँ पे मेट्रो, तो अपॉर्चुनिटी बहुत है, राइट। सो आपको जो है थ्री ईयर का प्रोबेशन पीरियड पे कर, मतलब आपको जॉब करना ही करना है, एंड then फिर आपका बीजी ऑटोमेटिक, अगर आप बीच में छोड़ते हैं तो आपको पे करना पड़ेगा for that amount, right. So ये है।
उसके बाद जो आपका अप्लाई करने के लिए पेमेंट एप्लीकेशन फ़ी जो है 590 रुपीज़ फॉर जो है OBC and general candidate plus 18 percent GST that is service charges bank service charges 236 रुपये for the SC ST candidate right. अब देखिए इसको जो अप्लाई करना है आपको www.upmetrorail.com यहाँ जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। Application fee net banking online आप एनी भी आ, ए, कोई भी जो है ऑनलाइन पेमेंट मोड के थ्रू आप जो है पे कर सकते हो, राइट। सो अगर कोई आपको डाउट हो या कुछ भी हो तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट करें, मैं आपको रिस्पॉन्स करूंगा as soon as possible, right. और वीडियो के लास्ट में जो अभी तीन नोटिफिकेशन ये दिख रहा है सामने, जिसमें कि एक जो है टेक्निकल के लिए, दूसरा जो है नॉन टेक्निकल ग्रेजुएट होल्डर के लिए, तीसरा कॉमर्स के लिए, तो आप इन तीनों नोटिफिकेशन को देखें। और जो अगर आप किसी और स्ट्रीम से हैं तो पूरा प्लेलिस्ट देख सकते हैं, तो उसमें बहुत सारी वैकेंसी है, आप अप्लाई कीजिए, आपको डेफिनेटली गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, right. So all the best and thank you for watching this video. Please subscribe this channel, E education channel, for getting every day government job notification at your mobile, right दोस्तों। और जो है आप शेयर करें इस वीडियो को दोस्तों के साथ ताकि उनको भी पता चले। और जो है all the best for your recruitment process. Thank you for watching this video. Last date है 2 अप्रैल। Thank you.